हेलो एवरीवन, मैं हूँ सेली, वेलकम करती हूँ Raahi Kitchen में। वैसे थंबनेल देख करके आपको तो पता ही चल गया होगा, लेकिन फिर भी मैं बताती चलूँ, आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन कीमा, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाना बिल्कुल आसान है। बहुत ही कम Ingredients में ये कीमा बनकर के तैयार हो जाएगा और बहुत ही मज़े का लगेगा। और इस तरीके से बनाना बताऊँगी कि हर किसी को पसंद भी आएगा, बड़े हो या छोटे, हर कोई बड़े ही शौक से खाएंगे। और ये कीमे जो है तंदूरी या फिर पराठे किसी भी चीज़ के साथ आप ले सकते हैं। इसे आप लंच बॉक्स में भी बच्चों या बड़े किसी के भी दे सकते हैं। ये चिकन कीमा बहुत ही कम वक्त में बनकर के तैयार होते हैं। अगर आप चिकन खा खा करके बोर हो चुके हैं तो चिकन कीमा फिर ट्राई करें। तो फिर बिना देर किए हुए बनाना शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं ये भी बता दूं, अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर चलें अब शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे बॉयलेस चिकन ले ली हूँ। वज़न की बात करें तो ये 500 ग्राम है, हाफ के जी। और मैं इसे अच्छे तरीके से वॉश कर ली हूँ, ये पूरे बिल्कुल साफ़ हो चुके हैं। तो अब मैं इस बॉयलेस चिकन का कीमा बनाऊँगी। तो आपको जिस चीज़ में सहूलत हो उस चीज़ में बना ले, जैसे ग्राइंडर जार या फिर कीमे वाली मशीन या फिर वो बोर्ड पे भी आप कीमा बना सकते हैं। अगर आपको जल्दी कीमा बनाना हो तो ग्राइंडर जार में पल्स मोड पे इसे ग्राइंड कर लें थोड़ी देर के लिए। बस ये जल्दी ही कीमे की शक्ल में आ जाएंगे, वरना बहुत ज़्यादा ग्राइंड ना करें, वरना कीमे का मज़ा बेकार हो जाएगा। अब मैं कीमे बनाने के लिए ढेर सारे प्याज, मतलब 4-5 के करीब ले ली हूँ, क्योंकि हाफ के जी कीमा है। अब मैं सारे प्याज के छिलके हटा करके अच्छे तरीके से मैं वॉश कर ली हूँ और मैं ज़्यादा बारीक चॉप नहीं कर रही हूँ, बस बीच से एक कट लगा के थोड़े छोटे साइज़ में मैं प्याज को कर दी हूँ। और इसी तरीके से मैं सारे प्याज को पहले चॉप कर लूँगी। वैसे तो चिकन कीमे बहुत तरीके से बनते हैं, लेकिन आज मैं जो बनाने जा रही हूँ बिल्कुल अलग तरीके से। आप मेरे साथ वीडियो में बने रहें, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताती चलूँगी। आज जो मैं कीमा बनाऊँगी उसमें मैं थोड़ा प्याज का इस्तेमाल ज़्यादा करूँगी। अब आप देख सकते हैं मैं इस तरीके से सारे प्याज को छोटे टुकड़ों में मैं काट ली हूँ। अब यहाँ पे मेरा प्याज काटना पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब इसे रखेंगे दूसरी तरफ और आगे का प्रोसेस करेंगे। तो अब मैं यहाँ पे 2 टमाटर ले ली हूँ, मीडियम साइज़ के हैं टमाटर। अब मैं इसे अच्छी तरह से वॉश कर ली हूँ। अब आप चाहें तो यहाँ पे टमाटर स्किप भी कर सकते हैं, या फिर आप टमाटर के शौकीन हैं तो एक टमाटर ज़्यादा भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे लेकिन 2 ही टमाटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। इस तरीके से मैं सारे टमाटर को काट लूँगी। मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में चॉप कर रही हूँ टमाटर को। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे टमाटर मेरा चॉप हो चुका है। अब फिर आगे का प्रोसेस करते हैं। और अब मैं यहाँ पे 6 हरी मिर्ची ले ली हूँ। ये बहुत ही तीखी वाली हरी मिर्ची है। मैं इसे बीच से थोड़ा कट लगा रही हूँ, ऊपर नीचे के पोर्शन को हटा दी हूँ और इसे मैं वॉश भी कर चुकी हूँ। तो इस तरीके से आप जितना तीखा पसंद करते हो उस हिसाब से आप मिर्ची ले सकते हैं। मैं इसमें लाल मिर्ची पाउडर का भी इस्तेमाल करूँगी। तो फिर देर किस बात की, चलें फिर बनाना शुरू करते हैं। तो गैस का फ्लेम ऑन करें और कढ़ाई डाल दें और जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए उसमें ऑयल डाल दें। मैं यहाँ पे Mustard Oil का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकती हैं। मैं यहाँ पे एक कप Mustard Oil डाली हूँ और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए तो मैं दो Tezpatta डाल दी हूँ और दो Inch Dalchni का टुकड़ा डाल दी हूँ और एक बड़ी इलायची और दो छोटी इलायची और चार लौंग डाल दी हूँ। आपके पास जो भी गरम मसाले खड़े अवेलेबल हों वो डाल सकते हैं। इस वक्त गैस का फ्लेम मीडियम रखें और इन सब चीज़ों को सौटे होने दें। जैसे ही गरम मसाला सौटे हो जाए, क्वार्टर टी स्पून से वन टेबल स्पून मैं ज़ीरा डाल दी हूँ। इनको भी अच्छी तरीके से सौटे होने देंगे और जैसे ही ज़ीरा सौटे हो जाए उस वक्त चॉप किए हुए प्याज, वो सारे प्याज डाल करके इसे चलाते हुए फ्राई करेंगे। इस वक्त गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई कर देंगे क्योंकि प्याज जब ऑयल में जाता है तो ऑयल का टेम्परेचर बिल्कुल लो हो जाता है, तो इसलिए इस वक्त मैं गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई कर दूंगी और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको चलाते हुए फ्राई करेंगे। मुझे इस प्याज को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, इस प्याज को हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस इस प्याज को ट्रांसलूसेंट तक ही करना है। देखिए अब ये ट्रांसलूसेंट हो चुके हैं। अब इसी स्टेप पे चॉप किया हुआ टमाटर वो डाल देंगे और हरी मिर्ची वो डाल देंगे और उसे चलाते हुए थोड़ा फ्राई कर देंगे कि ताकि ये प्याज जो है जल ना पाए। इस वक्त गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे ही इसे अब फ्राई करना है। तो अब देखिए इस स्टेप पे हम लहसुन अदरक का पेस्ट डाल रहे हैं जो कि वन टेबल स्पून के करीब लहसुन अदरक का पेस्ट है और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें। मैं यहाँ पे वन टेबल स्पून नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ और हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाली हूँ और वन टेबल स्पून लाल मिर्ची पाउडर वो डाली हूँ और हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर वो मैं डाल रही हूँ और हाफ टेबल स्पून गरम मसाला वो डाल रही हूँ। इन सारे मसालों को डाल करके चलाते हुए मिक्स करते हुए फ्राई करें दो तीन मिनट तक कि ताकि ये लहसुन अदरक का पेस्ट कच्चापन इसका निकल जाए और सारे मसाले भी अच्छी तरीके से कुक हो जाएं। अब आप देख सकते हैं इसे फ्राई करते हुए हमें दो मिनट हो चुके हैं। अब ये टमाटर भी हल्का सॉफ्ट हो गया है और मसाले भी पूरे कुक हो चुके हैं। अब मैं इसी स्टेप पे चिकन कीमा वो डाल दूंगी और इसे डाल करके चलाते हुए अच्छी तरह से प्याज और मसालों में मिक्स करते हुए इसे फ्राई करेंगे। ये चिकन कीमे में जैसे ही स्टीम लगती है ये थोड़ा गुठली टाइप के बांधने लगते हैं। जब आप ग्राइंडर या फिर किसी और चीज़ में इस्तेमाल करते हैं इसे ग्राइंड किए हुए, तो इसी वजह से इसे आप थोड़ा जल्द ही अच्छी तरीके से चलाएं। इस वक्त गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें और मीडियम फ्लेम पे इसे इस तरीके से चलाते हुए मिक्स करेंगे तो ये ईज़िली मिक्स हो जाएंगे। मैं इस तरीके से बनाना बता रही हूँ, जिसे खाना नहीं भी बनाना आता हो वो ईज़िली बना लेंगे और बहुत ही अच्छा टेस्टी बन करके तैयार होगा अगर मेरे स्टेप को फॉलो करते हुए बनाएंगे तो। क्योंकि इस तरीके से कीमा मैं बनाती हूँ तो बहुत ही टेस्टी बनता है, हर कोई बड़े ही शौक से खाते हैं। और इसे आप थोड़ी देर देर के बाद आप इसे चलाते रहें। वैसे ये चिकन कीमा बहुत ही जल्दी बनकर के तैयार हो जाता है, लेकिन फिर भी सात आठ मिनट तक इसे थोड़ी थोड़ी देर के बाद इस तरीके से चलाते रहें। जब आप देखें कि इसमें का ऑयल सेपरेट हो गया है तो फिर आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और इसे ठंडा होने दें या फिर गरम-गरम सर्व करें। अब ये थोड़ा गरम है ही है तो मैं इसमें धनिया पत्ती डाल दी हूँ और इसे डाल करके मिक्स करते हुए चलाएंगे। इससे इसका टेस्ट थोड़ा डबल हो जाता है। आप चाहें तो इसमें chickenmasala भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें chickenmasala का इस्तेमाल नहीं की हूँ। फिर भी बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। तो फिर चले बिना देर किए हुए सर्व करते हैं। आप इसे किसी भी रोटी, पराठा, चावल, किसी भी चीज़ के साथ ले सकते हैं। और इसे आप, सबसे बड़ी बात यह है कि बड़े हो या बच्चे, हर किसी के लंच में आप इसे पैक करके दे सकते हैं। अब मेरा चिकन कीमा तैयार हो गया है। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलती है। आप भी बनाएं, सबको खिलाएं। अपना ख्याल रखें। Bye bye.